है है यहां दिश्कास का नाम है में काले इंजिनियर्स एंड मैनुफेक्ट्टर्स वर्सेज बैसिक उकॉप्मेंट कॉर्परेश्ट नाइंट सेवेंट सेवेंट केस है वह समरी सूट पे बेज़्ड है इसको पहले का इसके चूक आते होता इसकह आते हैं ऊmetros यह लुकुर्ट वो यह पॉता है और एक आश्रिश पर्स एक आधिस्ट में में और फिरेंट qnap सूट समरी सूट करता है ऊबिर सेथन מांट परोट हो त्रेंट बंदा ट मिच प्रेज السंट सब्सक्राइब होता है तो époque को डिखेंडेंट कर देता कि प्लैंट के लिए आपको defend करने के लिए सबसे पहले कोड़ से grant लेकर लीफ के लिए application देना होता है और लिफ जो है वो unconditional जो है ट्रायल कोड के दवारा grant कर दे जाता है लेकिन जब अपिल करता है हाई कोड़ में तो हाई जो है वह कहता है कि defendant के जो defense है वह bonafide नहीं है को सिट एसाइट करेता हैता Yep time match जाता है सुप्यमफ कोट में अब सुक्ष्पिम के अब जाईशन पर देखते दा मिया इन सो कोया इसाइट होता है कि सुप्यमा जो है वह है कोप्रेंट के जज्जमिन को यानि के हाइक जो इसके लीव ऑफ ट्रेकर के जज्मेंट को सेट करता है और जो ट्राइल का जज्मेंट हो तो कोता है उसको प्लेजब मानता है और यह करता है कि जBut ने जो defendant को unconditional leave दिया वह बिल्कुल सही है लेकिन इस case का जो में इंपॉर्टेंस है वह फैक्ट इशू जज्जमेंट नहीं है बलकि इस केस के दोरान सुपीम कोट जो है वह समरी सूट के से रिगार्डिंग कुछ पिंसपल फॉर्मिलेट किया है वह पिंसपल ज्यादा इंपोर्टेंट है पहला पिंसपल यह है कि अगर डिफेंडेंट को यह सतिस्फाइड कर देता है कि ही हैज गुड़ डिफेंस टू क्लेम और इस मेरिट यानिक अगर ट्राइल कोट को अगर ड अगर डिफेंडेंट को तो फिर ट्राइबल इशू के ग्राओंड पे उसको अनकंडिशनल रिफigon हूरा डिफेंडेंट को मिल जाएगा जैनुरे पहला गर सबस्क्राइब तो अनकंडिशनल भी ऑनकंडिशनल मिल जाए लेकिन तीसरे किसमें सुपीम कोट कहती है कि अगर defendant का जो defense है वो illusory है या फिर malified है या फिर misrepresent कर रहा है या फिर fraud है या फिर shame है तो फिर defendant को leave नहीं मिलेगा अपने आपको defend करने के लिए तो यह जो principles है यह बहुत important है इस case के और यह case के fact issue judgment थोड़े से important है लेकिन इसका पिंस पर सब ज्यादा important है तो exam में अगर यह case है तो पिंस पर फोकस करना ज्यादा जरूरी होगा हूँ I hope कि आपको यह समझना आया हूँ